Student, good morning to you all. First of all, आज हम mechanical engineering fifth sem branch के लिए एक सब्जेक्ट है इन्वायरमेंटल पोल्यूशन, उसमें एक यूनिट पढ़ना है Water Pollution. तो हम Water Pollution की बात करेंगे तो जैसा देखिए अभी हो क्या रहा है कि मेजर पॉल्यूशन जो हमारा दो ही है, वो एक है Water Pollution और एक है एयर पोल्यूशन। एयर के बिना हम रह नहीं सकते हैं और वाटर के बिना हम रह नहीं सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि कम से कम पॉल्यूशन हो, लेकिन ऐसा ये हो नहीं रहा है। दिन पर दिन Water Pollution बढ़ता जा रहा है और एयर पोल्यूशन का मात्रा काफ़ी बढ़ता जा रहा है, और इससे क्या हो रहा है कि हमारे नॉर्मल लाइफ में कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रहा है। तो चलिए देखते हैं कि Water Pollution एक्चुअल में होता क्या है। पहला इंट्रोडक्शन हम देख लेते हैं। इंट्रोडक्शन पार्ट में हम देखते हैं three fourth of the earth surface is covered by water. हमारे अर्थ पे थ्री बाई फोर जो है वो वाटर से घिरा हुआ है। आ रहा है समझ में? दूसरा point, less than one percent is available for human use in, in the form of surface water, as 97 is contain in ocean and 2% is locked of the ice cap और ग्लेशियर। कहता है कि 97% जो वाटर है वो पूरा महासागर से घिरा हुआ है और 2% जो वाटर है वो ग्लेशियर पर्वत से बना हुआ है। आ रहा है समझ में? और एक ही परसेंट वाटर है जिसको यूज़ कर रहे हैं और उसमें भी 1% वाटर में बहुत सारे पॉल्यूशन है, पॉल्यूटेड है, केमिकल है, फिजिकल है और बायोलॉजिकल है। कहने का मतलब है, फिजिकल कहने का मतलब है कि जैसे देखिए वाटर है, लीवर, रिवर है, लेक है, ओशियन है, ये सबको देखते ही हम क्या पता कर लेते हैं कि ये पानी गंदा है या फिर इसका टेस्ट गलत है। तो इससे क्या पता चलता है कि फिजिकल सही नहीं है। और केमिकल में क्या होगा कि बहुत सारे फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड, जैसे फ्रॉम एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर वेस्ट से जो हमारा फर्टिलाइज़र होता आता है, बारिश आता है तो फर्टिलाइज़र और केमिकल से जो हम, अ, एग्रीकल्चर उगाते हैं तो उसे क्या होता है, पानी के रास्ते से वो बहकर किसी रिवर लेक में चला जाता है। तो इससे क्या होता है कि केमिकल चेंजेस बहुत खा-, काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। आ रहा है समझ में? और बायोलॉजिकल चेंज क्या होता है कि बायोलॉजिकल चेंज वैसा चेंज को कहते हैं जिसमें किसी भी पानी में माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मात्रा रहता है, जिसको हम नेकेड आई से देख नहीं सकते हैं और उस पानी को हम अपने डेली बेसिस में ले सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि कहीं ना कहीं अफेक्ट पड़ रहा है नॉर्मल लाइफ में। आ रहा है समझ में? तीसरा पॉइंट है drinking water require the highest standard of purity. कहता है कि वाटर जैसे हम पीते हैं तो हम लोग को क्या चाहिए कि हम लोग को पूरा फुल प्योरिटी चाहिए, क्योंकि देखिए ना एक ही परसेंट तो वाटर है और उसमें भी इतने सारे पॉल्यूशन है, केमिकल है, फिजिकल है, बायोलॉजिकल है और मेनी मोर, बहुत सारे पॉल्यूशन है। तो क्या चाहिए कि अगर यदि हम पीते हैं तो चाहते हैं कि कम से कम पॉल्यूशन वाला पानी हम पिए। आ रहा है समझ में? Where is low quality is used in agriculture, और ख़राब क्वालिटी का जो वाटर होता है उसको एग्रीकल्चर में यूज़ किया जाता है।
इंडस्ट्री में भी यूज करते हैं, पावर जनरेशन में भी यूज़ करते हैं, फिशरीज में यूज करते हैं, बोटिंग में भी यूज़ करते हैं और स्विमिंग में भी यूज़ करते हैं। आ रहा समझ में? और चलिए इसका डिफिनीशन हम देखते हैं क्या क्या होता है। Water pollution can be defined as alternation. Alternation में क्या होता है? परिवर्तन इन फिजिकल, केमिकल और biological characteristics of water which makes unsuitable for use. कहता है कि Water Pollution को हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल में अगर चेंजिंग नहीं है, चेंजिंग मीन्स what, अगर फिजिकल हमारा सही है, केमिकल सही है, बायोलॉजिकल सही है, तो इस वाटर को हम डेली बेसिस में यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज फिजिकल ख़राब है, केमिकल ख़राब है, बायोलॉजिकल ख़राब है, तो हम इस वाटर को अनसुटेबल मानते हैं। आ रहा समझ में? फिजिकल तो बता ही दिए थे कि जैसे किसी भी पानी का टेस्ट गंदा है या फिर उसको सही तरह से गंदा दिख रहा है, एकदम बदा दिख रहा है। और केमिकल में क्या होता है कि फर्टिलाइजर, बहुत सारे प्रोडक्ट क्या होता है केमिकल से मिलके बना होता है। तो इससे क्या होता है कि वाटर, Water Pollution होता है। और बायोलॉजिकल क्या होता है कि नेकेड आई से हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखते नहीं हो और गटाक से पी जाते हैं, इससे बहुत सारा इफेक्ट पड़ता है। चलिए दूसरा पॉइंट इसका देखिए। दूसरा पॉइंट है Water Pollution is defined as the addition of harmful substances in water bodies, that is lake, river, ocean, ground water, which reduce the water quality and make it unfit for use. कहता है कि Water Pollution में बहुत सारा हार्मफुल गैसेस का एडिशन होता है। किसमें? वाटर बॉडीज़ में। वाटर बॉडीज़ कौन कौन है? लेक है, रिवर है, महासागर है, ग्राउंड वाटर है। तो इसको, इस वाटर को हम अनफिट मानते हैं, इसको हम डेली बेसिस में यूज कर ही नहीं सकते हैं। तो बहुत सारा डिफिनीशन है, आप कोई भी एक डिफिनीशन को लेकर के चल सकते हैं। तीसरा पॉइंट देखिए, Water Pollution अगर Water Pollution तब अ-, तब होता है जब when pollutant are directly और indirectly discharge into water bodies without adequate treatment to remove harmful compounds. देखिए अच्छे से समझिए, रेस्टोरेंट हो गया, एक एग्जांपल देते हैं, रेस्टोरेंट हो गया, किचन हो गया, बाथरूम हो गया, डोमेस्टिक पर्पस में हो गया। जैसे आप किसी शहर में रह रहे हैं, वहाँ पे दो चार घर तो होगा नहीं, कम से कम बीस तीस घर होगा। उन सारे घरों में से किचन के किचन के थ्रू या फिर बाथरूम के थ्रू जो भी वेस्ट पानी बहता है, इससे क्या होता है कि इनडायरेक्टली या डायरेक्टली इफेक्ट कहीं ना कहीं पड़ता है। किसमें? तो वाटर बॉडीज़ में। आ रहा है समझ में? और सॉलिड पार्टिकल को अगर यदि हम, अ, अलग भी कर देते हैं तो क्या होता है कि केमिकल और बायोलॉजिकल ये दोनों वाटर के कॉम्बिनेशन में कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रहा है। अगर यदि हम, अ, सॉलिड को बाहर कर लेते हैं तो केमिकल, केमिकल को थोड़ी ना हम छान सकते हैं, या फिर बायोलॉजिकल को थोड़ी ना हम छान सकते हैं, उसको तो नेकेड आई से देख ही नहीं सकते, तो कैसे छान देंगे? आ रहा है समझ में? तो कहीं ना कहीं ये अफेक्ट कर रहा है वाटर बॉडीज़ में। That is Water Pollution is the contamination of water bodies. चलिए आ रहा है समझ में?